मंसुन सत्र में आप सबका स्वागत है सावन का पवित्र मास चल रहा है और इस बार तो डबल सावन है और इसलिए सावन की अवधी भी ज़रा ज़्यादा है और सावन मास पवित्र संकल्प के लिए पवित्र कारियों के लिए बहुत उत्तम माना जाता है और आज जब लोकतंत्र के मंदीर में इस सावन के पवित्र मास में मिल रहे हैं तो इस लोकतंत्र का मंदीर ऐसे अनेक पवित्र कारिय करने के लिए कि इससे बड़ा उत्तम अवसर नहीं हो सकता है कि मुझे विश्वास है कि सभी मान्य साउसद मिलकर के कि इस सत्र का जनहित में सरवाधीक उप्योग करेंगे संसद की जो जिम्मेवारी है और संसद में हर संसद की जो जिम्मेवारी है ऐसे अनेक कानूनों का बनाना उसकी विस्तार से चर्चा करना बहुती आवश्चक है और चर्चा जितनी जादा होती है चर्चा जितनी जादा पैनी होती है उतना जनहित में दूर गामी परणाम देने वाले अच्छे निर्णे होते हैं सदन में जो मानिय सांसद आते हैं वो धर्ती से जुड़े हुए होते हैं जनता के दुख दर्द को समझने वाले होते हैं और इसलिए जब चर्चा होती है तो उनकी तरब से जो विचार आते हैं वो जड़ों से जुड़े हुए विचार आते हैं और इसलिए चर्चा तो समर्द होती है निर्णे भी ससक्त होते हैं प्रणामकारी होते हैं और इसलिए मैं सभी राजनितिक दलों को सभी मानने सांसदों को इस सत्र का भरपूर उप्योग करके जन हित के कामों को हम आगे बढ़ाएं यह सत्र अनेक रुप से महत्वका भी है क्योंकि इस सत्र में जो बिल आये जा रहे हैं वो सीधे सीधे जनता के हितों से जुड़े हुए है हमारी युवापीडी जो पूरी तरह डिजिटल वर्ल्ड के साथ एक प्रकार से नेत्रूत पर कर रही है उस समय देटा प्रोटेक्शन बील देश के हर नागरी को एक नाया विश्वास देने वाला बील है और विश्व में भारत की प्रतिष्ठा बढ़ाने वाला बील है उसी प्रकार से नेशनल रिसर्च फाउंडेशन ये बील लेनारेफ नई सिक्षानिती के संदर्प में एक बहुत बड़ा एहम कदम है और इसका उप्योग अनुसांदान को बद लेना इनोवेशन को भल देना रिचर्च को भल देना और हमारी युवा पीड़ी जो विश्व के अंदर नए उपक्रमों के द्वारा विश्व का नित्रुत्व करना का सामर्त रखती हैं उनके लिए बड़ा आउसर देखर करके आ रही हैं जनविश्वास बील सामान ये मानवी के परती भरोसा करना अनेक कानूनों को डिक्रिमिल्राज करना इस मुहीम को आगे बढ़ाने वाला इबील उसी प्रकार से जो पुराने कानून है उनको खतम करने के लिए भी एक बील में प्रावधान किया जा रहा है हमारे यहां सदियों से एक परंपरा रही है कि जब विबाद हो तो सम्वात से सुलजाया जाए मिडियेशन की परंपर हमारे देश की बहुत सदियों पुरानी है उसको अब कानूनी आधार देते हुए मिडियेशन बिल नाने की दिशा में इस सत्र का बहुत बड़ा उप्योग है जो अनेक विवादों से सामान्य से सामान्य मानवी से लेकर के असामान्य संजोगों को भी मिल बैठ करके सुल जाने का एक मजबूत निव बढाएगा इसी प्रकार से डेंटल मिशन को लेकर के एक बिल जो हमारे डेंटल कॉलेजिज के लेकर मेडिकल के छात्रों के लिए एक नई व्यवस्ता को आकार देगा ऐसे अनेक महत्वपूर्पूर्बील इस बार इस सत्र में सवनसज में आ रहे हैं तब ये जन हित्के हैं ये युवा हित्के हैं कि भारत के उज्वल भविश्य के लिए हैं मुझे भिश्वास है कि सदन में गंबीरता पूर्वगिन बिलो पर चरचा करके हम बहुत तेजी से राष्ट रहित के महत्वपूर्पूर्ब कदमों को आगे बढ़ाएंगे साथियों, आज जब मैं आपके बीच आया हूँ, इस लोकतंत्र के मंदीर के पास खड़ा हूँ तब मेरा रदय पीडा से भरा हुआ है, क्रोध से भरा हुआ है, मनिपूर की जो घटना सामने आई है किसी भी सब्ब्य समाज के लिए ये शर्मसार करने वाली घटना है पाप करने वाले, गुना करने वाले, कितने हैं, कौन हैं, वो अपनी जगापे है, लेकिन बेजजती पुरे देश की हो रही हैं, एक सो चालिस करोड देश वाचियों को सर्मसार होना पड़ रहा है, मैं सभी मुखमंत्रियों से आगर करता हूँ, कि वे अपने राज्य में कानून व्यवस्ता को और मजबूत करें, खास करके हमारी माता और बेहनों की रक्षा के लिए, कठोर से कठोर कदम उठाएं, गटना चाहे राजस्तान की हो, जटना चाहे चत्तिश गट की हो, गटना चाहे मनिपूर की हो, इस देश में हिंदुस्तान के किसी भी कोड़े में, किसी भी की राज्य सरकार में, राज नीतिक वाद विवाद से उपर उठ करके, कानून व्यवस्ता का महत्माएं, नारी का सम्मान, और मैं देश वाजियों को भी स्वाद दिलाना चाहता हूँ किसी भी गुनेकार को बक्षा नहीं जाएगा कानून अपनी पूरी शक्ती से पूरी सक्ती से एक के बाद एक कदम उठाएगा मनिपूर की इन बेटियों के साथ जो हुआ है इसको कभी माप नहीं किया जा सकता है बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों